21 वर्षीय बच्ची का शोषण कर रहे थे पंजाब के ये मंत्री। इस पर तो कांग्रेस पार्टी, जिनका पंजाब में आम आदमी पार्टी से अब हम आपके है कौन रिश्ता चल रहा है, मतलब कि उनका रिश्ता टूट चुका है। जेल की सलाखों के पीछे जो 21 वर्षीय बच्ची का एक नौकरी के लिए इस प्रकार से उत्पीड़न करते हैं। भ्रष्टाचार और दुराचार, यही आम आदमी पार्टी का शिष्टाचार और व्यवहार बन चुका है। आपने देखा होगा कि 15 दिन पहले स्वाति मालीवाल जी के साथ, जो राज्यसभा सांसद है आम आदमी पार्टी की, उनके साथ दुराचार मुख्यमंत्री के निवास पर होता है। उस पर 15 दिन से केजरीवाल जी चुप है। उल्टा पीड़िता का चरित्र हरण किया जा रहा है और विभव कुमार के साथ खड़े रहने का काम किया जा रहा है। लखनऊ से लेकर उनके घर पे वो पाए जाते हैं और उनको संरक्षण देने का काम आम आदमी पार्टी कर रही है। आज जो किस्सा सामने आया है कि एक 21 वर्षीय बच्ची का शोषण कर रहे थे पंजाब के ये मंत्री, और ये कोई पहला किस्सा नहीं है। लालचंद कटारूचक का भी किस्सा है जिसमें वो अनुसूचित जाति के बच्चों के साथ शोषण कर रहे थे। आज इस मामले पे एनसीडब्ल्यू ने संज्ञान लिया है। इस पर तो कांग्रेस पार्टी, जिनका पंजाब में आम आदमी पार्टी से अब हम आपके है कौन रिश्ता चल रहा है, मतलब कि उनका रिश्ता टूट चुका है वहां पर। चन्नी जी तो बोल रहे हैं, सुखपाल खैरा जी तो बोल रहे हैं, परंतु ऐसी कौन सी मजबूरी है जिसकी वजह से चंडीगढ़ के प्रत्याशी मनीष तिवारी खामोश, इंडिया अलायंस की बड़ी नेता प्रियंका वाड्रा जी खामोश, अखिलेश जी खामोश, ममता जी खामोश। ये वही लोग हैं जो महिला उत्पीड़न पर आमतौर पर बहुत बोलते हैं मुखर होकर, पर आज जिस प्रकार से उन्होंने चयनात्मक चुप्पी अपनाई है, इसका मतलब साफ है कि महिला सुरक्षा, महिला उत्पीड़न उनके लिए केवल राजनीति का एक हथियार है। इस मंत्री का एक तो इस्तीफा होना चाहिए, दूसरी बात एक जांच होने के लिए उनका इस्तीफा बहुत जरूरी है। पर सवाल ये बनता है कि अरविंद केजरीवाल स्वाति मालीवाल के साथ भी चुप रहे, इस मामले पर भी वो चुप है और मंत्री को संरक्षण दे रहे हैं। तो आम आदमी पार्टी का हाथ हमेशा महिला उत्पीड़न करने वाले ऐसे व्यक्तियों के साथ क्यों होता है, और ऐसे कई ऐसे उदाहरण सामने निकल कर आए हैं। इस पर आम आदमी पार्टी को भी और इंडिया अलायंस को भी जवाब देना चाहिए।
जांच किस तरह की होनी चाहिए? अगर पुलिस, पंजाब पुलिस करेगी नहीं।
देखिए, मुझे लगता है कि एनसीडब्ल्यू ने तो पंजाब पुलिस को गौरतलब किया है, पर इसमें एक जांच निष्पक्ष तरीके से हो, उससे सबसे पहले जरूरी है कि मंत्री इस्तीफा दे और इसके बाद अगर पुलिस ठीक से जांच नहीं कर सकती है, जैसे उन्होंने लालचंद के मामले में किया होगा, इसीलिए लालचंद जी के ऊपर कोई कार्रवाई अभी तक की नहीं गई है, तो उनको न्यायिक जांच के लिए जाना चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो सके और ऐसे मंत्री जिसने पूरे देश को शर्मसार किया है, ऐसे मंत्री को अपनी जगह पर होना चाहिए, जेल की सलाखों के पीछे जो 21 वर्षीय बच्ची का एक नौकरी के लिए इस प्रकार से उत्पीड़न करते हैं।
केजरीवाल जी कहते हैं अगर मुझे मुझे वोट दो, अगर मुझे बचाना जेल जाने से, तो बीजेपी अंदर कर देगी मोदी जी अंदर कर देंगे इस तरह भी लोगों को अपील भी कर रहे हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि उनको सुप्रीम कोर्ट ने रेंट पर राहत कुछ कंडीशंस के आधार पर दी थी और उन कंडीशंस में जो चीजें लिखी थी, यदि वो उन चीजों का वायलेशन करते हैं और इस प्रकार की बातें करते हैं तो मुझे लगता है कि ये उच्च न्यायालय के जजेस के विवेक पे होना चाहिए कि ऐसी बातें करने के लिए और जेल जो उनको राहत मिली है उसके कंडीशंस को वायलेट करने के लिए उनके ऊपर क्या किया जाना चाहिए कार्रवाई, वो तो जजेस को देखना चाहिए।